दोस्तो इस बार धंतेरस का महापर्व दिन सुक करवार को मनाया जाएगा यानि की दीपावली से दो दिन पहले जैसा कि आप सभी जानते हैं धंतेरस का अर्थी धन से जुड़ा हुआ होता है मानते हैं कि इस दिन सचे मन से पूजा अर्शना करने से और कुछ खास चीजे अपने घर में लाने से आपको सुख सौभाग्य की प्राप्ती होती है तो ऐसे में आज हम आपको एक ऐसा मंत्र भी बताएंगे जिसके माध्यम से आपकी सभी परेशानियों को आप चड़ से खतम कर देंगे दोस्तो वैसे तो इस दिन कुवेर देव के साथ धनकी देवी मालक्षमी की पूजा करने से जीवन में सुख सम्रिद्धी और एश्वर की प्राप्ती होती है साधी जीवन में सुरेश्ट सफलतायों धन संपत्ती की भी प्राप्ती होती है और इस थाई रूप से मालक्ष्मी गर में वास करती है दोस्तो मानिता है कि इन पांच महापरवों में धनकी देवी मालक्ष्मी और कुवेर देव धर्ती पर विचरन करते हैं और उन व्यक्तियों पे ज़्यादा ध्यान देते हैं जो कि इस समय पे पूजन अर्चन करते हैं तो दोस्तो इस सम्मंदित ही ये खास मंत्र आज आप सुनने माता लक्ष्मी का या विशेस मंत्र स्री सूक्त से लिया गया है श्री सूक्त का अर्थ ही माता लक्षमी को प्रसंद करना होता है इस मंत्र को ध्यान पूरक चुनिएगा और इसका उच्चारण इन पाँच दिनों में कभी भी कर दीजिएगा ओम हिरन्य वरनाम हरनिम सुवर्न रजद सुरजाम दोस्तों ये खास मंत्र आपको इस दिन बुलना है यानि कि इन पाँच दिनों में कभी भी तभी आपको आपकी सभी मनुकामनाय पूर्ण होती भी दिखाए देगा रातो राच चमतकार अगर आपने नहीं देखा है अपनी जीवन में तो इस मंत्र के माध्यम से आपको यह चमतकार दिखाई देगा खास कर वैदिक ब्रहमनों से किया गया अनुष्ठान से भी आधिक गुना फल देने वाला यह विशेस मंत्र आपको मालक्षमी की प्राप्ति करवाएगा तो दोस्तों अगर यह खास जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इसे ज्यादा से ज्यादा अपने आस पास के लोगों को भी शेयर करें क्योंकि यह फाइदा उनको भी प्राप्त होना चाहिए कमेंट बॉक्स में जैमालक्षमी लिखना ना भूले धन्यबाद